Hello everyone, welcome back to today's video. और आज मैं बनाने जा रही हूँ हल्दी की सब्ज़ी। और मोस्टली सारे घरों में ही अभी सर्दियों में हल्दी की सब्ज़ी बनती है और मैं बहुत ही सिंपल वे में बनाती हूँ। चलो आपको बताती हूँ मैं किस तरीके से बनाती हूँ। पहले मैंने हल्दी को छील के लिए है अच्छे से धो के और उसके बाद में कद्दूकस कर लूँगी इसको हल्दी को। उसके बाद में घी में मैं काजू रोस्ट कर लूँगी। आप चाहो तो ऐसे भी डाल सकते हो, बस मुझे थोड़े से कुरकुरे डालना पसंद है। और घी में हल्दी को मैं फ्राई कर लूँगी। आपको पता ही है हल्दी के कितने हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। और इसको अलग से निकाल लूँगी थोड़ा सा फ्राई करके घी में। उसके बाद में थोड़ा सा खड़ा मसाला और जीरा डाल दूँगी उसी घी के अंदर। अगर आपको घी ज़्यादा पसंद है तो आप घी ज़्यादा डाल सकते हैं। उसके बाद में थोड़ा सा एक चम्मच लहसुन डालूँगी और उसके बाद में प्याज और मिर्ची डाल के फ्राई कर लूँगी। और दही के अंदर थोड़ी सी मिर्ची और धनिया और नमक डाल के मिला लूँगी। मसाले को मिलाने के बाद में उसको भी प्याज मिर्ची के बाद में मसाले को फ्राई कर लेंगे, जब तक कि ये घी नहीं छोड़ देता मसाला। और घी छोड़ने के बाद में उसके अंदर जो फ्राई की हुई हल्दी है वो मिक्स कर लेंगे। और हल्का सा पकाने के बाद में उसके अंदर मटर डाल देंगे। और घर की कुछ मलाई है मेरे पास, वो मैं डाल दूँगी इसके अंदर। और आप चाहो तो एक गिलास दूध भी डाल सकते हो, अगर आपको ग्रेवी थोड़ी सी पतली चाहिए उसके रोटी के ऊपर डाल के खाने के लिए। और उसके बाद में रोस्ट किए हुए काजू और किशमिश डाल दूँगी। ये टोटली ऑप्शनल है, अगर आप चाहो तो डालो, नहीं पसंद है तो ज़रूरी नहीं है कि आप इसमें डालो ही। उसके बाद में मैं इसमें डालूँगी हरे प्याज। मुझे हरे प्याज डाले हुए बहुत पसंद है। और ये बन के तैयार हो गई है सिंपल सी मेरी हल्दी की सब्ज़ी। ये मैं मंथ में दो या तीन बार बनाती हूँ। अभी मैं इधर बना रही हूँ मेथी की सब्ज़ी और मेथी में नमक डाल के आधा घंटे के लिए साइड में रख दूँगी साफ़ करके मेथी को। इससे जो मेथी का कड़वापन है वो थोड़ा सा निकल जाएगा। अगर आपके बच्चे मेथी की सब्ज़ी नहीं खाते तो इस तरीके से बना के खिलाना। और मटर छील के मैं उनको उबाल लूँगी एक गिलास पानी में और साथ में चीनी और नमक डाल के, जिससे मटर का कलर भी बहुत सुंदर रहता है।
और उसके बाद में थोड़े से तेल के अंदर मैं जीरा चटका लूँगी। उसके बाद में प्याज, मिर्ची और टमाटर और पाँच छः काजू उनको सॉफ्ट होने तक पका लूँगी। उसके बाद में मेथी को अच्छी तरीके से धो लूँगी क्योंकि उसमें नमक लगाया हुआ था तो पूरा नमक धो के अच्छे से निकाल लूँगी। मेथी को धोने के बाद में आप थोड़े से एक चम्मच घी में या तेल में उसको अच्छे से फ्राई कर लो, जिससे इसका टेस्ट अच्छा आएगा सब्ज़ी बनने के बाद में। और फ्राई किया हुआ मसाला ठंडा हो गया है। इस मसाले को ग्राइंड कर लेंगे अच्छे से, पतला पेस्ट बना लेंगे इसका। और तेल को गरम करके उसमें जीरा डाल लो और जो ग्राइंड किया हुआ मसाला है वो उसमें फ्राई कर लो। उसके बाद में कुछ मसाले डालो, इसमें हल्दी डाल लो, धनिया डाल लो, मिर्च तो मैंने डाली नहीं, मैंने सिर्फ गरम मसाला ही डाला है, या फिर काली मिर्च डाल लो आप। और अगर आपको वाइट ग्रेवी चाहिए इसमें तो आप हल्दी अवॉइड करो। उसके बाद में थोड़ी सी मीन्स दस बीस दाने जो चीनी के हैं वो मसाले को बैलेंस करते हैं, इसलिए उसमें डाल लो। उसके बाद में आप डाल दो कसूरी मेथी इसमें, और उसके बाद में उबले हुए जो मटर है वो उसमें डाल दो। और थोड़ी देर बाद में इसके अंदर आप फ्राई की हुई जो मेथी थी वो मेथी डाल लो। उसके बाद में मेरे पास थोड़ा सा पनीर पड़ा था, मैंने पनीर भी ऐड कर दिया। अगर आपके पास ना हो तो कोई ज़रूरी नहीं है, आप सिंपल भी बना सकते हो। और उसके बाद में मैं डालूँगी इसमें थोड़ी सी दूध की मलाई और मिला लूँगी साथ में। उसके बाद में मैं डालूँगी एक ग्लास दूध इसमें। ग्रेवी बिल्कुल पतली हो जाती है इससे और टेस्ट भी बहुत रिच आता है। ये लो जी, तैयार हो गई है मेथी मलाई की सब्ज़ी और ये बहुत अच्छी लगती है जब गरम-गरम ही खाओ। और मैं नेक्स्ट बनाने वाली हूँ गाजर का हलवा। गाजर को मैंने अच्छे से चाकू से साफ़ करके धो के और सुखा लिया है। उसके बाद में मैं गाजर को कद्दूकस कर लूँगी। उसके बाद में गाजर में घी डाल के उसको फ्राई कर लूँगी। और ये मैं सीज़न में तीन चार बार बना लेती हूँ गाजर का हलवा। और इसको फिफ्टी परसेंट तक ही पकाऊँगी घी में।
और उसके बाद में गाजर 50 परसेंट पकने के बाद में मैं उसमें मिलाऊँगी एक गिलास दूध। आप चाहो तो थोड़ा सा ज़्यादा भी रख सकते हो, बस मुझे थोड़ा खिला खिला सा हलवा बनाना है। और थोड़े से मैं लूँगी ड्राई फ्रूट, उनको क्रश कर लूँगी बिल्कुल पतला पतला ही, क्योंकि लवी मोटा रखती हूँ तो लवी निकाल के फेंक देता है, तो उसमें मिल जाएँगे तो आसानी से वो खा भी लेता है। कुछ इस तरीके से बिल्कुल पतला कर लूँगी इसको मैं। और इसमें पूरा दूध सूख गया है और घी छोड़ दिया इसने। उसके बाद में मिलाऊँगी मैं इसके अंदर चीनी।
ਲਵਲੀ ਲਵਲੀ ਚੱਲ ਪਿਆਰੀ ਦਾ।
थोड़ा सा चीनी का भी पानी बनता है तो वो थोड़ा सा सूखने के बाद में ड्राई फ्रूट इसके अंदर मिक्स कर दूँगी और थोड़े बहुत रख लूँगी डेकोरेशन के लिए लास्ट में। अगर आप चाहो तो बहुत सारा गाजर का हलवा बना के जमा के भी रख सकते हो, चाहे इसकी चक्कियाँ काट के वैसे भी रख सकते हो, क्योंकि गाजर का हलवा ख़राब नहीं होता है और सर्दियों का सीज़न है तो वैसे भी ख़राब नहीं होता है। बहुत से लोगों को किशमिश नहीं पसंद आती है, तो अगर आपको ना पसंद हो तो उसमें ना डालो। और मैं गाजर के हलवे में खोया यूज़ नहीं करती हूँ, अगर आपको मावा पसंद है तो आप डाल सकते हो। और ये तैयार हो गया है बनके गाजर का हलवा। आप बनाएं और घर पे खाएं। वैसे तीनों चीज़ें ही ट्राई करना, और अगर अच्छी बनी हो तो मुझे कमेंट में बताना ज़रूर। और विंटर सीजन चल रहा है पीक पे, तो अपना ध्यान रखें, अपने परिवार का ध्यान रखें और ये तीनों चीज़ें बना के ट्राई करें घर पे। Thanks for watching, मिलती हूँ अगले ब्लॉग।